दोस्तों आज के इस video में हम बात करेंगे SSC MTS and हवलदार का जो फॉर्म फिलअप की प्रक्रिया 2024 के लिए शुरू की गई है। आप अपने मोबाइल फ़ोन के जरिए कैसे इसका फॉर्म भरेंगे, कैसे फ़ोटो अपलोड करना है, कैसे सिग्नेचर अपलोड करना है, ये सभी प्रक्रिया आप अपने मोबाइल से कैसे कर सकते हैं उसका स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस मैं आपको अपने मोबाइल फ़ोन के जरिए दिखाने वाला हूँ। क्योंकि मैक्सिमम बच्चों के पास मोबाइल ही होते हैं, तो मोबाइल से कैसे ये सभी प्रक्रिया करनी है इसके लिए बस आपको इस video को लास्ट तक देखना है। पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर अपने दोस्तों के साथ कर देना है और ऐसे लगातार अपडेट के लिए आप हमारे साथ चैनल को सब्सक्राइब कर कर जुड़िए ताकि हर एक अपडेट आपको समय पर मिलता रहेगा। फिलहाल अपने मोबाइल के स्क्रीन पर चलते हैं और बताते हैं कि कैसे SSC MTS and हवलदार का फॉर्म आपको मोबाइल से फिल करना है। मोबाइल से SSC MTS का फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले गूगल ओपन करना है। गूगल में लिखना है S S C dot G O V dot in, यह ऑफिशियल Website SSC का आपके सामने खुलकर आता है। यहाँ पर देखेंगे 27 जून के डेट में एक नोटिफिकेशन इन्होंने जारी कर कर इस भर्ती को लेकर इन्होंने पूरी जानकारी बताया है, जिसे एक बार आप डाउनलोड कर कर जरूर पढ़िएगा, जिससे और भी जानकारी आपको क्लियर रूप से समझ में आ पाएगा। जैसे फॉर्म भरने की प्रक्रिया 31 जुलाई 2024 तक होगी। करेक्शन आप 16 से लेकर 17 अगस्त तक कर सकते हैं। एग्जाम इसका अक्टूबर से नवंबर महीने में पूरी होनी है। और भी डिटेल जानकारी जैसे वैकेंसी जो है किस पद पर कितनी है वो देख पाएंगे। जैसे एमटीएस के लिए अड़तालीस सौ सतासी पद है और वही हवलदार के लिए चौंतीस सौ उनचालीस पद है। देखिए हवलदार वाले जो पद है भाई मेरे, इस पद के लिए आपकी फिजिकल भी होगी जिसमें आपकी हाइट देखी जाएगी। इसके अलावा जो है आपका रनिंग होगा वो भी देखा जाएगा। तो इसमें हाइट कितनी होनी चाहिए उसके बारे में भी मैं जानकारी इस नोटिफिकेशन से बता देता हूँ। तो इसके लिए पेज नंबर के जब 18 पेज में आएंगे तो इन्होंने बताया है कि आपका जो हाइट होगा एक सौ सत्तावन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होना चाहिए और ये 5 सेंटीमीटर का इन कैंडिडेट को रिलैक्सेशन है, जो गोरखा, गढ़वाली इन सब प्रकार के कैंडिडेट हैं उनको। फीमेल के लिए जो हाइट है एक बावन सेंटीमीटर होना चाहिए इन पद के लिए, जो हवलदार वाले पोस्ट है खासकर उसके लिए, एमटीएस के लिए ये हाइट वाइट आपका नहीं देखा जाएगा। चेस्ट मेल कैंडिडेट का देखा जाएगा जो कि इक्यासी सेंटीमीटर बिना फुलाए फुलाकर छियासी सेंटीमीटर तक होनी चाहिए। फिर आपका रनिंग होगा, रनिंग हवलदार के लिए जो है 1600 मीटर का मेल कैंडिडेट का 15 मिनट का समय दिया जाएगा और फीमेल के लिए 1 किलोमीटर का रनिंग है 20 मिनट का समय दिया जाएगा। तो ये आपका पीटी पीएसटी होने वाला है हवलदार वाले पोस्ट के लिए। बात करें एज का, तो एज आपका 1/8/2024 के अनुसार काउंट होगा। आपका एमटीएस के लिए 18 से लेकर 25 साल के बीच आपकी एज होनी चाहिए। वही हवलदार के लिए 18 से 27 साल का एज होगा। एज में रिलैक्सेशन दिए गए हैं, जैसे एससी एसटी वाले जो है उनको 5 साल, ओबीसी को 3 साल, कोई दिव्यांग होंगे उन्हें 10 साल का रिलैक्सेशन यहाँ पर मिल जाएंगे। तो हमने ओवरऑल जानकारी को बताया, बाकी आप यहाँ पर वैकेंसी की भी डिटेल देख सकते हैं नोटिफिकेशन में आकर, जहाँ पर ऑलमोस्ट पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। अब इसका फॉर्म भरने के लिए ऊपर में ही देखिए एक ऑप्शन मिलता है आपको लॉगिन और रजिस्ट्रेशन का, जिस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही यहाँ पर क्लिक करते हैं तो देखिए सबसे पहला काम करना होगा, जिन कैंडिडेट का पहले से ही अपना रजिस्ट्रेशन हुआ होगा तो आप अपना ओ नंबर, पासवर्ड, कैप्चा को डालकर आप लॉगिन करेंगे। और बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो नए हैं, जो जिन्होंने पहली बार SSC MTS का फॉर्म भरना शुरू किया है, तो उनको OTR करना होगा। उसके लिए नीचे ऑप्शन दिए गए हैं रजिस्टर नाउ का, जिस पर क्लिक करेंगे।
दोस्तों, यदि आप SSC MTS की बेहतर तैयारी करना चाहते हैं और इसके लिए बेस्ट स्टडी मटेरियल खोज रहे हैं तो आपके लिए एग्जाम दौर के एक्सपर्ट टीचर के द्वारा शानदार PDF notes जो है तैयार किए गए, जिसमें इकतालीस सौ से भी अधिक जो प्रश्न है उसमें शामिल किए गए, जो NCERT based होने वाले हैं, जो कि SSC MTS के 2022-23 में जो वर्तमान समय में पूछे गए हैं उसके पैटर्न पर आधारित जो 2024 के सिलेबस है उस पर आधारित ये जो PDF notes है उसे तैयार किया गया है, जिसमें आपको जीके जीएस के 2000 प्लस जो है प्रश्न शामिल किए गए हैं, इंग्लिश के 2100 प्लस शामिल किए गए, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सिलेक्टेड क्वेश्चन है। दो 2024 के जो परीक्षा है उसमें पूछे जाने की संभावना है, वैसे प्रश्न इसमें शामिल किए गए। बाकी इन्होंने पूरी जानकारी दिया कि किस चैप्टर में आपको क्या मिलेंगे वो आप देख पाएंगे। इसे बाई करने का लिंक मैंने आपको कमेंट बॉक्स में डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप डायरेक्ट बाई now वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको कुछ जानकारी जैसे अपना नाम डालना है, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, अपना कोई भी एक पासवर्ड सेट कर लेना है, चेक बॉक्स पर टिक करना है, पहले ऑर्डर पर क्लिक करना है। उनसठ रुपये का पेमेंट करने के बाद आपके फ़ोन में ये PDF डाउनलोड हो जाएगा। अगर पेमेंट होने के बाद परेशानी होती है तो यहाँ पर व्हाट्सअप नंबर दिए गए हैं, इस पर आप मैसेज कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं नौ बजे से छः शाम छः बजे तक, और आपकी समस्या का समाधान कर दिया जाएगा।
अब जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इनके द्वारा बताया गया कि चार स्टेप को पूरा करना होगा, personal detail, password, additional detail, declaration देनी है, फिर OTR complete होगा। तो करने के लिए कंटिन्यू वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पर पूछा गया आपके पास आधार कार्ड है तो यहाँ पर एस करें और अपना आधार नंबर फिल करें, उससे दोबारा से डालें। अगर मान लीजिए जो बच्चा आधार कार्ड नहीं देता है, यहाँ पर आप नो करेंगे तो इनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट जो है आपको यहाँ पर देना होगा। आधार तो सबके पास है तो यहाँ पर एस कर दीजिएगा। दो नंबर ऑप्शन आपका डिसेबल रहेगा। फिर आपका जो नाम मैट्रिक के सर्टिफिकेट पर जिस अकॉर्डिंग हो उससे डालेंगे, उससे दोबारा से डालेंगे। अगर आपने कभी भी अपना नाम चेंज किया है तो एस करें, अन्यथा नो वाले विकल्प पर ही क्लिक रहने दें। आपका जो भी जेंडर है यहाँ पर आप मेल फीमेल आप बताएंगे, उससे दोबारा से डालेंगे। डेट ऑफ बर्थ जो भी होगा यहाँ पर कैलेंडर मिल जाता है, यहाँ से उसे डेट ऑफ बर्थ को चयन करेंगे, डेट ऑफ बर्थ को दोबारा डालेंगे, पिताजी का नाम डालेंगे, माताजी का नाम डालेंगे। फिर नीचे आएंगे, मैट्रिक आपने किस बोर्ड से पास आउट किया है, यहाँ पर सभी बोर्ड का नाम मिलता है, आप बोर्ड को यहाँ से चयन करेंगे। फिर उससे दोबारा से आपको बोर्ड का नाम चयन करना होगा। फिर जो भी आपका मैट्रिक का रोल नंबर होगा उससे फिल करना है, उसे दोबारा से डालना है। जो भी आपका पासिंग ईयर होगा, यहाँ से किस साल मैट्रिक पास किया वो जानकारी देंगे, उसे दोबारा से डालना है। अब यहाँ पर हाईएस्ट क्वालिफिकेशन बारह नंबर में पूछा गया, मतलब आप कहाँ तक पढ़े हैं। इस पोस्ट पर फॉर्म भरने के लिए आपकी मैट्रिक पास होनी चाहिए, लेकिन कोई बच्चा अगर बारहवीं किया है, डिप्लोमा किया है, ग्रेजुएशन किया, तो वो अपना हाईएस्ट क्वालिफिकेशन यहाँ पर बताएगा कि वो कहाँ तक पढ़ा है। नीचे आएंगे, आप अपना मोबाइल नंबर देंगे, ईमेल आईडी देंगे और दोनों पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी को वेरीफाई करेंगे और एक ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा सेव एंड नेक्स्ट का, जिस पर आप क्लिक करेंगे, आपका ये जानकारी सेव होता है।
इस प्रकार आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, इसको नोट कर कर रखना है और कंटिन्यू वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब आप अगले स्टेप में आएंगे, यहाँ पर पासवर्ड क्रिएट करना है। इसमें आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो मिला है उसे डालेंगे, जो अभी पासवर्ड आपको मिला होगा उससे डालेंगे, कैप्चा कोड को डालेंगे और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको साइन इन का, जिस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही साइन इन करेंगे, अब यहाँ पर पासवर्ड चेंज करना होगा। जो ओल्ड पासवर्ड मिला है उसे यहाँ डालेंगे, नया पासवर्ड क्रिएट करेंगे उसे दोबारा से डालेंगे। यहाँ से सिक्योरिटी क्वेश्चन आपको दो चुन लेना है, उसका आंसर यहाँ पर देना है और एक ऑप्शन यहाँ पर देखिए मिलता है आपको सेव एंड नेक्स्ट का, जिस पर क्लिक करना। पासवर्ड बनाते समय ध्यान ये रखिएगा कि उसमें ए बी सी डी का बड़ा अक्षर, छोटा अक्षर, कोई भी अंक, कोई भी सिंबल जैसे हच हो गया, एडिरेट हो गया, ये सब उपयोग आपको ज़रूर करना है। उसके बाद पुनः आपको लॉगिन करना है अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, नया पासवर्ड, कैप्चा को डालकर। उसके बाद आपसे एडिशनल जानकारी पूछी जाएगी, जिसमें आपको सबसे पहले आपको अपना कैटेगरी बतानी है, उसे दोबारा से डालना है, नेशनलिटी में इंडियन चयन करना है। आपके शरीर में किसी भी प्रकार की कोई निशान है तो चार नंबर में उसके बारे में बताएंगे, नहीं है तो नो मार्क बताएंगे। पाँच नंबर में अगर आप दिव्यांग हैं तो यस करें, अन्यथा नो करेंगे तो ये जानकारी भरने की ज़रूरत नहीं होगी। नीचे आएंगे छः नंबर कॉलम में आपका जो भी परमानेंट एड्रेस है उसके बारे में बताएंगे, जिस भी अकॉर्डिंग हो, विलेज, पोस्ट ऑफिस, तो इस प्रकार आप कॉमा लगाकर बता सकते हैं। स्टेट बताना है, डिस्ट्रिक्ट बताना है, पिन कोड बताना है। अगर आपका परमानेंट और प्रेजेंट दोनों समान है, इस चेक बॉक्स पर टिक करेंगे, एस करेंगे, दोनों फिल होगा। अलग अलग है तो अलग अलग जानकारी को फिल करना है। फिर एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है सेव एंड नेक्स्ट का, जिस पर क्लिक करना है। उसके बाद अगले पेज में आते हैं जहां पर डिक्लेरेशन देनी है, चेक बॉक्स पर आपको टिक करना है। एक ऑप्शन यहां पर मिलता है प्रीव्यू ओटीआर का, जिस पर क्लिक कर कर फॉर्म का प्रीव्यू देखेंगे। उसके बाद डिक्लेयर वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। इस प्रकार आपका ओटीआर कंप्लीट होता है और यहाँ पर देखेंगे डैशबोर्ड में आपकी जो डिटेल है वो देखने को मिलता है। सिंपली आपको नीचे आना है, यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है देखेंगे लाइव एग्जामिनेशन का, जिसके नीचे मल्टीटास्किंग स्टाफ का जो है ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। फॉर्म भरने के लिए एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है अप्लाई का, सिंपली इस पर क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करते हैं पूरी जानकारी यहाँ पर गाइडलाइन मिलती है, आपको सिंपली फिल फॉर्म वाले विकल्प पर क्लिक कर देना है। जैसे ही यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपने जो जानकारी ओटीआर में फिल किया होगा वही जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। नीचे स्क्रॉल कर कर आना है, आपको नेक्स्ट वाले जो विकल्प दिए गए हैं जिस पर आपको क्लिक करना है। पर्सनल डिटेल सेव होता है, ओके वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। अब एजुकेशनल डिटेल में आपको आ जाएंगे, जहाँ पर उन्नीस नंबर में पूछा गया कि आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है। तो इस पोस्ट के लिए भाई मेरे मैट्रिक मांगा गया है। अगर आप मैट्रिक है तो फॉर्म को फिल कर सकते हैं, लेकिन कोई बच्चा अगर ग्रेजुएशन किया हुआ है या बारहवीं पास है तो हाईएस्ट क्वालिफिकेशन में उसके बारे में बताना जो आप पास आउट है वो जानकारी आप बताएंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए इसके लिए बताया गया है कि इस पोस्ट के लिए दसवीं पास होनी चाहिए, तो आप दसवीं पास है। उसके बाद नीचे आएंगे, जो क्वालिफिकेशन की डिटेल आपने दिया वो पास है या अपेयरिंग है उसके बारे में बताना है, किस साल आपने मैट्रिक पास किया है वो सब जानकारी इस सब कॉलम में जो है वो मैट्रिक के बारे में आपसे पूछती है, ये ध्यान रखिएगा। तो जो भी जानकारी आपने मैट्रिक का दिया था ओटीआर में वो ऑटोमेटिक उठा लेता है। आपको यहाँ पर अपना परसेंटेज बताना है। उसके बाद एक ऑप्शन सेव एंड नेक्स्ट का मिलेगा जिस पर क्लिक करना है।
इस प्रकार आपका क्वालिफिकेशन डिटेल सेव होता है। ओके वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर जो है आपसे एडिशनल इन्फॉर्मेशन पूछी गई है, तो इसमें बताएंगे जैसे कोई कैंडिडेट एक्स सर्विसमैन है तो आप बताएंगे यस करेंगे, नहीं है तो नो करेंगे। किसी को एज में रिलैक्सेशन चाहिए तो यस करेगा, तो यस करेगा। तो यहाँ पर आपको रिलैक्सेशन के लिए अलग अलग यहाँ पर ऑप्शन मिलते हैं। जैसे आपने कैटेगरी ओबीसी चुना होगा तो ओबीसी के बारे में आपको बताया गया है कि किस प्रकार के आप है वो आप बता सकते हैं। नहीं चाहिए आप नो कर दीजिएगा, ये ऑप्शन नहीं देना है। तेईस नंबर में पूछा गया है कि यदि आपको जॉब अपॉर्चुनिटी के लिए कहीं अन्य सेक्टर में अगर आपको अपॉर्चुनिटी मिलता है, आप अपनी इन्फॉर्मेशन को देना चाहें तो यहाँ पर यस कर सकते हैं, नहीं देना है आप नो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे, ये डिटेल भी आपका सेव होता है। फिर एडिशनल जानकारी टू पूछी जाती है। इसमें सबसे पहले पूछा गया है कि आप जो एग्ज़ाम का प्रेफरेंस है आप कहाँ देना चाहते हैं, तो पहला प्रेफरेंस जहाँ रखना है उससे आप चुनेंगे। सेकंड में जिसको भी प्रेफरेंस आपको देना है उस शहर को यहाँ से चयन करेंगे। तीन में जिसको भी आपको चुनना है उससे आप यहाँ से चयन करेंगे। तो इस प्रकार क्या करना, पोस्ट का जो एग्ज़ाम आपकी होंगे, पोस्ट प्रेफरेंस देना है एग्ज़ाम के लिए, वो आपको बताना है। एग्ज़ाम जो देना चाहते हैं आप किस मीडियम में देना चाहते हो, मीडियम बताएंगे, उससे दोबारा से आपको चयन कर देना है। बाकी यहाँ पर जो दिव्यांग होंगे तो उनके लिए ये सब जो ऑप्शन है खुला रहेगा। अगर आप नहीं है तो ये ऑप्शन आपका डिसेबल रहेगा। अगर आपको स्क्राइब चाहिए तो उसके बारे में बताएंगे, नहीं चाहिए आप नो करेंगे क्योंकि ये फिजिकल हैंडीकैप के लिए है। अब सबसे महत्वपूर्ण जो आता है यहाँ पर पोस्ट प्रेफरेंस आपको देना है। देखिए पोस्ट प्रेफरेंस कैसे देना है तो मैंने आपको बता ही दिया कि हवलदार वाले जो पद है जिसमें आपकी जो मेन है, हाइट है, आपकी रनिंग है, ये देखा जाएगा। अगर वो है तो आप इस पोस्ट को डाल सकते हैं। अगर आपको हाइट रनिंग ये सब नहीं है जितना मैंने बताया तो आप इसका प्रेफरेंस नहीं भी दे सकते हैं। अब देखिए पोस्ट प्रेफरेंस के ऊपर में मैंने एक अलग से डिटेल में वीडियो बनाया है, इस वीडियो को देखिएगा जिसमें पोस्ट प्रेफरेंस के बारे में ही हमने छः पॉइंट को बताया है किस अकॉर्डिंग पोस्ट प्रेफरेंस आपको देनी चाहिए। इसके देखकर आप पोस्ट प्रेफरेंस को डालिएगा। वैसे मैं कुछ जानकारी आपको बताता हूँ। देखिए पोस्ट प्रेफरेंस कोशिश ये करना है कि अगर आपको ऑफिस वाली जॉब चाहिए तो एमटीएस वाला प्रेफरेंस पहले दीजिए। एमटीएस में भी पहले अपना होम स्टेट को दीजिए, फिर बा बादी जो भी आपके पड़ोसी स्टेट है उसका प्रेफरेंस दीजिए। इस अकॉर्डिंग प्रेफरेंस देना और प्रेफरेंस मैक्सिमम देना है, ये नहीं जैसे मान लीजिए ये कैंडिडेट बिहार के है तो यहाँ पर आपको देखना होगा कि बिहार का कोड क्या है। जैसे बिहार का एमटीएस का क्या है, चौबीस है, तो इस बॉक्स में इनको क्या करना है, चौबीस चयन करना है। फिर उसको देना उत्तर प्रदेश का, तो उत्तर प्रदेश का कोड देखना है, उत्तर प्रदेश का कितना है, पच्चीस है, तो यहाँ से पच्चीस देना है। फिर उसके बाद इनको मान लीजिए झारखंड का देखना है तो झारखंड इसमें खोजेंगे, झारखंड का इकतीस है तो फिर यहाँ पर इकतीस देना है। फिर इनको रांची का देना है तो रांची इसमें देखिए रांची का कितना कोड है, यहाँ पर रांची का देखिए अट्ठाईस है तो आपको यहाँ पर अट्ठाईस देना है।
इस अकॉर्डिंग क्या करना है, प्रेफरेंस देना है। उसके बाद आपको अन्य जो भी स्टेट है सबका प्रेफरेंस देंगे। इससे फ़ायदा क्या होगा कि सपोज करिए जैसे बिहार का कटअप चला गया पचासी और आपका नंबर आया बेरासी, लेकिन वही अगर आपने झारखंड का भी प्रेफरेंस दिया था उसका चौरासी है, रांची का दिए थे उसका अस्सी है, तो आपका बेरासी नंबर ऑलरेडी है। तो जो भी कटअप आप पार करेंगे, जैसे बिहार का कटअप नहीं पार किया तो बिहार आपको नहीं मिलेगा, वही झारखंड का कटअप नहीं पार किया नहीं मिलेगा, वही आपने रांची को भी दिया था, रांची का कटअप अस्सी है और आपका नंबर बेरासी है, तो रांची में आपकी जॉब जो है लग जाएगी। तो ये फ़ायदा होता है पोस्ट प्रेफरेंस देने का। वही किसी को हवलदार वाला चाहिए तो हवलदार को देख लेना है कि कहाँ का कितना यहाँ पर जो है कोड है, उस कोड को यहाँ पर आपको दे देना है। तो इस प्रकार दे कोड आपको भरना है। अब मान लीजिए आपने कोड भर दिया, बाकी में कोड नहीं देना, तो यहाँ पर सिंपली एक्स आप फिल करेंगे तो ऑटोमेटिक सब में जो है एक्स फिल हो जाएगा। तो एक बार मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि पोस्ट प्रेफरेंस डालने से पहले मैंने एक वीडियो डिटेल में बताया पोस्ट प्रेफरेंस के ऊपर, उससे देखिएगा, बहुत ही हेल्प मिलेगा आपको उससे। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट वाले जो विकल्प मिलते हैं जिस पर क्लिक करना है, इस प्रकार ये डिटेल भी आपका सेव होता है। ओके वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। अब देखिए फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है। फ़ोटो सिग्नेचर में बहुत ज़्यादा ही परेशानी होती है स्टूडेंट को, तो कैसे करना है मैं अभी आपको बता देता हूँ। देखिए फ़ोटो जब भी क्लिक करें तो आपके फेस पर अच्छा लाइटिंग होना चाहिए, फ़ोटो में आपकी दोनों कान दिखने चाहिए, फ़ोटो में कोई भी चश्मा कोई भी टोपी ये सब आपने उपयोग नहीं किया है, इस प्रकार का फ़ोटो जो है एक्सेप्ट करता है। फ़ोटो डालने के लिए सबसे बेटर क्या है, प्ले स्टोर को ओपन करेंगे। प्ले स्टोर में एक एप्लीकेशन मिलेगा माई एस एस सी का, आप सिंपली क्या करेंगे इसे ओपन करेंगे। जैसे ही इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो मेरा पहले से ओपन था इसलिए खुल गया। आपके सामने गेट स्टार्टेड का ऑप्शन मिलेगा, आपको अपना O T R number fill करना है, जो पासवर्ड आपको मिले हैं उसे डालना है, इस कैप्चा कोड को फिल करना है। एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है लॉगिन का, जिस पर आपको क्लिक करना है। जैसे लॉगिन करेंगे एक्सेप्ट वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए जो भी फॉर्म चल रहे होंगे उसकी डिटेल मिल जाएगी। जैसे यहाँ पर आपको मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी एमटीएस और हवलदार की डिटेल आपको मिलती है। इसका फोटो अपलोड करने के लिए देखिए कैप्चर का आपको ऑप्शन मिलते हैं, आप सिंपली कैप्चर पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर कुछ गाइडलाइन इन्होंने बताया है कि इस प्रकार का फोटो एक्सेप्ट नहीं करेंगे, इस प्रकार का भी नहीं करेंगे, इस प्रकार का भी नहीं करेंगे, इस प्रकार का करेंगे, लेकिन इनका भी जो गाइडलाइन यहाँ पर बताया गया वो सही नहीं है। अब फोटो का कैसे कैप्चर करना है आइए मैं आपको बताता हूँ। देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर एक ऑप्शन देखिए कैमरा का मिलता है प्लस का, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से क्या करेंगे इसको अलाउ कर देना है। अलाउ करेंगे तो कैमरा आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब ये जो आपको रेड एक पट्टी आपको दिए गए हैं इसमें आपको अपने फेस को बीच में रखना है और उसके बाद नीचे में देखिए एक ऑप्शन कैप्चर का मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही यहाँ पर कैप्चर क्लिक करेंगे तो ध्यान रखिएगा पीछे का बैकग्राउंड भी जो है एक कलर का हो, प्लेन हो और आपकी फेस अच्छे से दिखे, क्योंकि मैं वीडियो बना रहा हूँ और ये कैप्चर कर रहा हूँ, इसलिए इस प्रकार आपके सामने दिख रहा है, लेकिन आप अच्छे से उस फ्रेमिंग में जो है आपको आकर फ़ोटो को कैप्चर करना है। इस प्रकार फ़ोटो आपका एक बार में ही ले लेगा। अगर आपको एरर करता है तो आपको क्या करना है, रिट्राई वाले विकल्प पर क्लिक करना है और कोशिश ये करना है कि जब भी आप फ़ोटो क्लिक करते हैं तो ये थोड़ा सा पीछे आपको रखना है, तभी आपका जो है फ़ोटो ले लेगा। जैसे मैं यहाँ पर पीछे रखता हूँ और इस फ्रेमिंग में रखता हूँ और कैप्चर पर क्लिक जैसे ही आप करेंगे तो थोड़ा सा वेट करेंगे। इस प्रकार आपका फ़ोटो जो है कैप्चर होगा। आप सिंपली अपलोड वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे और सक्सेसफुल आपका फ़ोटो जो है अपलोड हो जाता है। रिटर्न वाले विकल्प पर क्लिक करना है। इस प्रकार जो है आपको फ़ोटो अपलोड करना है। अब सिग्नेचर कैसे करना है तो इसके लिए जब फ़ोटो को आप अपलोड कर देते हैं तो सिंपली इस वाले जो ऊपर में एक ऑप्शन मिलते हैं जिस पर क्लिक कर कर यहाँ से आपको सिंपली लॉग आउट वाले विकल्प पर क्लिक कर देना है, इस वाले विकल्प पर क्लिक कर देना है। अब दोबारा से आपको एसएससी के वेबसाइट पर आना है और यहीं पर आने के बाद जो आपको लॉगिन और रजिस्टर का जो ऑप्शन मिलते हैं, आप इस थ्री लाइन वाले विकल्प पर क्लिक कर कर लॉगिन एंड रजिस्टर वाले विकल्प पर आकर अपना फिर OTR number, password, captcha को डालकर लॉगिन आपको करना है। अब लॉगिन करते ही यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन मिलता है माई एप्लीकेशन का, क्योंकि आपने आधा से अधिक फॉर्म भर चुका है। आप माई एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर एमटीएस के फॉर्म के बारे में आपको बताए गए हैं। आप सिंपली कंटिन्यू वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे और सभी डिटेल जो आपको देखने को मिलता है आप सिंपली नेक्स्ट करते चले जाना। जैसे नेक्स्ट वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे, इस प्रकार ओके वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे, फिर एजुकेशनल डिटेल मिलता है, आप ये भी आपने भर दिया, इसको भी सेव नेक्स्ट करेंगे, ये डिटेल भी आपका सेव होगा। फिर आपका जो एडिशनल जानकारी है वो भी आपने फिल किया है, उससे भी सेव करना है। ये जानकारी भी आपका सेव होगा, फिर ओके करेंगे। फिर यहाँ पर जो भी प्रेफरेंस दिए हैं उसको भी सेव एंड नेक्स्ट करना है। इस प्रकार एडिशनल जानकारी टू भी आपका सेव होता है। अब यहाँ पर फोटो सिग्नेचर वाले में आप आते हैं तो अभी आप लाइव देखेंगे, मैंने फ़ोटो आपके सामने क्लिक किया, वो वाला फ़ोटो यहाँ पर शो करेगा। अब यहाँ पर सिग्नेचर डालना है। देखिए सिग्नेचर में भी आपको परेशानी करेगा। सिग्नेचर का साइज आपको जो है 10 से 20 के बी में बनाना है। विड्थ जो है इसका रखना जो आपको होगा 472 रखना होगा और इसका हाइट जो रखना होगा 236 रखना होगा, तभी आपका सिग्नेचर अपलोड होगा। आइए मैं इसका साइज बनाना बताता हूँ। अब इसका साइज बनाने के लिए गूगल में आप लिखेंगे रिसाइज इमेज, कोई भी वेबसाइट आप ऑनलाइन भी ओपन कर कर ऑनलाइन भी बना सकते हैं। यहाँ से अपना सिग्नेचर को अपलोड करेंगे। उसके बाद नीचे रिसाइज का जो ऑप्शन मिलते हैं जिस पर क्लिक करना है। अब यहाँ से इस चेक बॉक्स पर जो टिक लगा है इसको पहले अनटिक करिए। यहाँ पर विड्थ में मैंने आपको बताया कि 472 आपको यहाँ पर देना है। उसके बाद इसका जो हाइट है 236 आपको यहाँ पर दे देना है। उसके बाद देखिए एक ऑप्शन मिलता है नीचे में आपको सेव करने का, और नीचे में रिसाइज का जो ऑप्शन मिलते हैं आप इस पर सिंपली क्लिक करेंगे, आपका जो सिग्नेचर है रिसाइज होना शुरू होगा। यहीं से आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। ये डाउनलोड हो चुका है, डाउनलोड पे क्लिक कर लेंगे। अब पुनः यहाँ पर अपलोड सिग्नेचर वाले विकल्प पर क्लिक करना है, सिग्नेचर को यहाँ से सेलेक्ट करना है। इस प्रकार आपका सिग्नेचर जो है अपलोड होना शुरू होता है और देखेंगे सक्सेसफुली आपका सिग्नेचर अपलोड हो चुका है।
उसके बाद सिंपली सेव एंड नेक्स्ट वाले जो विकल्प दिए गए हैं आपको इस पर क्लिक करना होगा। इस प्रकार आपका फॉर्म जो है ये सबमिट होने की कगार पे है। ये सिग्नेचर का जो साइज है आप कंप्यूटर से भी बना सकते हैं। कंप्यूटर में भी सेम पेंट में जाकर आपको इसका विड्थ और हाइट जो मैंने बताया उस अकॉर्डिंग रखेंगे। इस प्रकार फोटो सिग्नेचर आपका सक्सेसफुल अपलोड होगा। आप ओके वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने फॉर्म का जो है प्रीव्यू सेक्शन आएगा। प्रीव्यू में आपने जितने भी जानकारी फिल किया उन तमाम जानकारी को मिलान करना होगा। सभी जानकारी सही है तो सेव एंड नेक्स्ट करें, कोई जानकारी गलत है तो गो बैक वाले विकल्प पर आप क्लिक कर कर उससे सुधार कर सकते हैं। मेरा सभी जानकारी सही है, मैं जैसे ही सबमिट पर क्लिक करता हूं, अब डिक्लेयर करना होगा तो इस चेकबॉक्स पर टिक कर कर ये जो कैप्चा कोड मिल रहा है इससे फिल कर कर एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पर देखिए सबमिट का, जिस पर क्लिक करना है। इस प्रकार फॉर्म आपका सबमिट होता है। अगर आपको पेमेंट लगता है तो देखिए मेक पेमेंट का ऑप्शन है, नहीं तो आप गो डैशबोर्ड पर जाकर इसका प्रिंट ले सकते हैं। पेमेंट नहीं लगता है तो पेमेंट कैसे करना वो भी समझ लीजिए। मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे, पेमेंट सौ रुपया पे करना होगा। पे वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। अब आपको पेमेंट गेटवे पे रिडायरेक्ट करेगा। Payment debit card, credit card, UPI जिस भी माध्यम से करना है उस माध्यम को चुनेंगे। मैंने यूपीआई चुना, क्यूआर कोड से करना तो क्यूआर कोड को हमने सेलेक्ट किया। अब थोड़ा सा वेट करेंगे, आपके सामने क्यूआर कोड यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसको स्कैन कर कर आप जो भी एप्लीकेशन से पेमेंट करना चाहें पेमेंट करेंगे। उसके बाद इसका प्रिंट मिलेगा, उससे निकाल कर अपने पास सुरक्षित रख लेना है।
दोस्तों अभी आपने देखा, मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया कि किस प्रकार SSC MTS का जो फॉर्म फिलअप की प्रक्रिया है आपको अपने मोबाइल फ़ोन के जरिए पूरा करना है। आशा और उम्मीद करता हूं आपने पूरी जानकारी समझा होगा। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।